मंगलवार को अपनी हैंडिकेप बच्ची को लेकर पहुंचे एक व्यक्ति ने LIC एजेंट के खिलाफ वरिष तरिकारियों को शिकायत की जिसमें उन्होंने बताया कि पॉलिसी कराने को लेकर मामले में चैक दिये जो बाउस हो गए SP ने मामली की जाच के लिए छतरी पुरा थाना पुलिस को निर्देशित किया है डियाजी करले पर हुई जन सुनवाई में केलाश रंद खंडेलवार नामक व्यक्ति अपनी हैंडिकैप बच्ची और पत्नी को लेकर पहुँचे जो उन्होंने वरिष अधिकारियों को एक LIC एजेंट के खिलाश शिकायत की है उन्होंने बताया है कि LIC agent का काम करने वाले राजिश राठोर को उन्होंने अपनी बच्ची और पत्नी को खुल की policy के लिए रुपए दिये थे आविदक के अनुसार उक्त LIC agent से उन्होंने पूर में भी policy ली थी इसी विश्वास के चलते उन्होंने अन्हे policy को लेकर भी agent को रुपए दिये लेकिन agent ने ना तो policy की और ना ही रुपए वापस लटा रहा है आविदक द्वारा विरोथ करने पर agent द्वारा उक्त रुपए से संबंदत चेक दिये गए लेकिन जब आविदक ने उन चेकों को बैंक में लगाया तो सब बाउंस हो गए काफी लंबित समय से परशान होने के बाद आविदक ने जन सुनवाई में नयाय की उमीद लगा कर आविदन दिया स्वी महेश चंदर जैन के अनुसार आविदक द्वारा की गई शिकायत को ध्यान में रखते हुए शत्री पुरा थाना प्रभारी को जांच के निदेश दिये हैं पांच लाग मेने दिये 22 लाग रुपया दे चुका हूं उसने मेरे कुछ चेक विश्टान दिये बोले पाली सी बन जाएगी विससे ही आपस ले लूँगा यह के के रमाना हो गया तो अभी आप यह शिकायत करना है क्या पुला गया अधिकारियों ने ठाने पर विच्वा इसकी नमभाई को तर में रहता है अभी एक सेकाय चर्थिपुरा की मिस्टर खंडेल वाल द्वारा देखने को मिली जब वो निकल रहे थे तो मैंने पूछा था उनसे क्या मैटर है वो अपनी बेटी पतनी के साथ में उपस्ति थूए थे और उनसे पूछा गया तो उन्ह ने यह बताए किसी एलाइसी एजेंट को उन्होंने उनकी पॉलिशियों से जो पैसा मिला था वो उसको द्वारा से पुने पॉलिशियों लगाने दू दिया था परन्तु उसके बावजूत वो उसका पैसा बापस नहीं कर रहा उसने कुछ चेक दिये जो चेक डिशोनर हो प्राथाने पर और उसमें उसकी कारवाई होगी। अपरात काइन हो रहा है।